अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel one click of flavours cooking. आज की recipe है pasta. बहुत ही आसान recipe है। सबसे पहले रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको नई नई वीडियोस मिलती रहें। Recipe की तरफ चलते हैं जी। थोड़ा सा ऑयल पैन में डाला है और दो जवे चॉप करके लहसुन के डाल दिए हैं। हल्का सा सौटे होगा तो मैं टमाटर की प्यूरी इसमें डालूँगी। दो स्मॉल साइज़ के टमाटर लिए मैंने। डिस्क्रिप्शन में भी मैं मेंशन कर दूँगी, आप वहाँ से भी देख लीजिएगा। और चिकन मैंने मैरिनेट करके रखा हुआ था। चिकन के क्यूब्स में कट किया और उसको tika masla वन टेबलस्पून, साथ soya sauce, सिरका और chilli sauce one one tablespoon वो डाल के मैंने इसको मैरिनेट करने के लिए रख दिया था। थोड़ा सा हम इसको पकने देंगे। चिली tomato सॉस डाली है मैंने इसके अंदर टू टेबलस्पून। अब आपने जो भी इसके अंदर ऐड करना है हम करते जाएंगे। और ये मैं इसके अंदर थोड़ा सा वो किनौर का यखनी पाउडर डाल रही हूँ। आप chiken powder भी यूज़ कर सकते हैं। नमक ऐड किए। सॉल्ट आपने अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक डालना है। अब हल्की आंच पे इसको दम पे रख देना है दो से चार मिनट के लिए। चिकन हमारा हो जाएगा, गल जाएगा तो इसके अंदर मैंने simlamirch और प्याज स्क्वायर में काट के वो डाल दिए। अब मैं इसके अंदर soya sauce डाली है वन टेबलस्पून, chilli sauce और सिरका। जी, इसको अच्छे से मिक्स कर लें। सब्ज़ी आप जब भी कोई डाल लेंगे तो उसको ज़्यादा हमने पकाना नहीं है। Pasta मैंने पहले boiled करके रख दिया था। इसके अंदर थोड़ा सा और soya sauce डाला और उससे पहले मैंने bbq sauce डाली थी, वन टीस्पून मैंने डाली थी क्योंकि वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। हल्के से दो मिनट के बाद दम के बाद मैं इसके अंदर pasta ऐड कर रही हूँ। जी, pasta शामिल करने के बाद अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना है। बहुत ही ये सॉसी बनेगा। ये जी, इस तरह की इसकी फॉर्म हो जाएगी। अब मैं इसके अंदर white sauce ऐड करूँगी। White sauce मैंने अपनी बहुत सी वीडियोस में बनाना आपको बताई है। मैं लास्ट में एंड स्क्रीन में मेंशन भी कर दूँगी कोई वीडियो आपको। White sauce डाल रही हूँ। White sauce डालने के बाद अच्छे से बस हमने मिक्स कर लेना और हमारा मज़े का pasta रेडी है। आपने इसको ट्राई करना है और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना है कि आपको recipe कैसी लगी है और आप और कौन सी नई वीडियोस देखना चाहते हैं। बहुत ही आसान recipe थी ये।
जब भी आपका दिल करे pasta खाने का, आप इस तरह से जल्दी क्विक recipe ट्राई करें। ये जी, और बहुत ही सॉसी बना था, बिल्कुल ड्राई नहीं था ये। आई होप सो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना। Thank you so much.